आप सभी को सादर प्रणाम, आज हम लोग यूद दस्ता, वेद मूर्ती तबोनिस्ट, पंडित स्री राम सर्वा आचार जी द्वारा लेकित, गायत्रे महामन के पंचम अच्छर व की व्याख्या, नारी की महानता, नामपुस्तक का सार संचेप सुनेंगे, जो की इस प्रग है, यदि मनुस्य जाती, उन्नती चाहती है, तो पहले नारी को सारिक, बौद्धिक, सामाजिक, आर्थिक सभे दिस्टियों से महत्वोण और सुविक्सित बनाना होगा, तभी मनुस्यों में सबलता, सक्छम्दा, सदबुद्धी, सदगुन और महानता के संसकारों का उद सक्छा की उपयोगी दा, जीवन के प्रतैक पल में होने पर भी वर्तमान सच्छा में सुधार की आवस्चता प्रदीत होती है, आज के सच्छित कन्याएं बहुत ही फैसन प्री हो गई है, वे घर वालों की बती अपने कर्थव्यों को भी विसार देती है, अदज्यस आवस्चता है, हमारी पवित्र मातिवों में भारत वर्स ने सुल्भा, गार्गी, मदाल्सा, आदि साधु नारियों, सीता, सावित्री, अनुसुया, आदि पती व्रदाओं, तथा मीरा जैसी भक्त नारियों को भी जन्व दिया है, आधुनिक नारिवर्ड को उनसे प्रि अलंकार है, इस्त्रीयों को गीता, भागवत, रामायण, तथा अन्य धार्मिक, पवित्र ग्रंथों का ज्यान होना चाहिए, स्वास्थिविज्ञान, रीचिकित्सा, परिचर्यकर्म, बालसिचर, आहार सास्त्र, तथा संदान सास्त्र, आदि का ज्यान होना चाहिए, लज्जा, उदारता, अधि गोर्ड सभाविक होते हैं, और साथ ही होती है आत्म समर्बड की प्रबल साधना, यह जिसे आत्म समर्बड करती हैं, उनके दोसों को निलकंड की तरह जीवन बर बून-बून करके पी जाने में सतक प्रेकनसील रहा गरती हैं, और उसे मानती है अपना सभाविक देवता, धर्म और संस्किते की प्रदीक, सवरूप, भारती नारी किसका हल नहीं रखती, वदानों को भी मानव, हत्यारे को भी धर्मात्मा, और नेदय को भी सदय बना सकती हैं, उनके आसूओं में धर्म है, वानी में संस्किती है, और हासे में सुख का राज्य है, मानो धर्मों का सचे अर्थ में किवल वही पालन कर सकती है, इस्तरी, ग्रेणी, माता, तदा सहचरी के रूप में समाज के उत्धान में भाग लेती है, माता सब्द तो पारिवारिक जीवन के लिए मानो अमरित का भंडार है, माता पहिवार के लिए त्याग, और प्रेम की द्रिवेडी ही है माता और पुत्रकप जो प्रेम परस्पर रहता है उसी से पारिवारिक जीवन अधिक सुखी बनता है मादा समाज सिवा के उचे से उचे आदर्सों की साच्छात मोर्ती ही है अपने बच्चों को पालने उसने में वस्व कस्टों को हस हस कर जेलती है आज भारत की मांग है अध्यात्म एवं वैदिक धर्म का उनर थान और भारती धर्म एवं संस्किती का उनर इस्थापना जब घर-घर में पुना वेदों की वाड़ी गोंज उटेगी तब भारत फिर से अपने प्राक्चीन जगत गुरू के गरों को प्राप्त करेगा हर छेत्र में सामाजीक, आर्थिक, धार्मेक, राजनीतिक, नैतिक एवं नैस्थिक पुनर गठन करते हुए भारत के सच्चित नारी जिस्पत का निर्माड करेगी वपत बड़ाई सुगम एवं आध्धात्मिक होगा फिर से भारत में रिश्यों के परंब्रा जागरत होगी फिर से नारी के मात्य सत्य रूप में पुजा होगी वो आज सबला बनकर चेतना, प्रेणडा, मुक्ति एवं आध्धात्मिक्ता की साकार मोर्ती के रूप में आउतरित हो रही है नारी का सहयोग परिवार में, समाज में आरम होगा तो एक ऐसा वातावन बनेगा जहां फिर से ददीची, करण और राम पैदा होगी नारी की सबल प्रेणडा पुरुष को नौसक्ति से भर देगी किन्दो इसके लिए आवस्यक है कि उसे आत्मबल, चरित्रबल, तबल में महान बनना होगा प्रग्यती ने नारी पर संतान उत्पादन तथा उसके पालन के रूप में जो विसेस उत्तरदाईत रखा है नारी का करतर भी है कि सबसे पहले अपने इस उत्तरदाईतों को भली प्रकार और अधिकार पूर्वक निभाए वह आज अगर अबला बनी है और अनेक बार उसे पुरुष का दुर्वेवार सन करना पड़ता है तो इसमें कुछ त्रूटी उसकी भी है वह संदान के ब्रदी विसेस्ता पुत्रों से आवस्सक्ता सदिक मोह रखती है और उनको सू योग्य और करतव पराण बनाने की तरह इसी का परिडाम है कि पुरुषों में अनेक दोस पैदा हो जाते हैं और भी मात्री जाती के प्रदी गर्वी पैवार करने में भी नहीं सकुचा थी यदि नारियों ने अपने को पुरुष की दासी का पद ग्राण करने के बजाए उसकी निर्मात्री के पद का करतवे पालन किया होता तो आज संसार की दसा कुछ और ही होती धन्यवाद वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक, सेर और सब्सक्राइब जरूद करें